ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
हरे कृष्णा। Bhagwat Gita अध्याय 18 श्लोक संख्या 71। श्रद्धावान अनुसूयः च शृणुयात् अपि यन्नर य नरः स अपि मुक्त शुभान लोकान प्राप्यु प्राप्नुयात् पुण्यकर्मणाम। और जो श्रद्धा समेत तथा द्वेष रहित होकर इसको सुनता है वह सारे पापों से मुक्त हो जाता है और उन शुभ लोकों को प्राप्त होता है जहां पुण्य आत्माएं निवास करती हैं। तो इसके पहले हमने सुना कि भगवान ने एक घोषणा करी है, घोषणा की कंटिन्यूएशन है सबसे पहले तो। तो पहली घोषणा थी कि मैं घोषित करता हूं कि जो हमारे इस पवित्र संवाद को, कृष्ण और अर्जुन के बीच के संवाद को, जिसको हम भगवद गीता कहते हैं, भगवान का गाया गीत, इस पवित्र संवाद का अध्ययन करता है। तो हमने उसके बारे में चर्चा करी थी कि अध्ययन का मतलब क्या होता है। तो वह अपनी बुद्धि से मेरी पूजा करता है। हुँ? तो हमने ये भी चर्चा करी थी कि यदि हमारे अंदर इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि हम किसी चीज़ का अध्ययन कर सकें अपने आप से बैठ के, स्वाध्याय जिसको हम कहते हैं, स्वाध्याय, हाँ, स्वयं से बैठकर अध्ययन करना, तो क्या करें, हमें समझ में ही नहीं आता है। हुँ? तो बहुत बढ़िया यहाँ लाभ भगवान दे रहे हैं उस ऐसे व्यक्ति को भी। भगवान कह रहे हैं कि जो श्रद्धा समेत तथा द्वेष रहित होकर इसे सुनता भी है वो सारे पापों से मुक्त हो जाता है और उन शुभ लोकों को प्राप्त करता है जहां पुण्यात्माएं निवास करती हैं। अब हमें तो मालूम ही नहीं है वास्तव में देखा जाए तो पुण्यात्माएं कहाँ निवास करती हैं। हम शास्त्र पढ़ते हैं तो समझ में आता है कि पहले तो ये संसार है, ये संसार में चौदह माले का ये संसार है, चौदह लेवल्स हैं यहाँ पर। इस लिफ्ट, इसके अंदर लिफ्ट लगी है, उसमें चौदह लेवल्स हैं, जिसमें कि नीचे के पाताल लोक से ऊपर के ब्रह्म लोक तक बीच में यहाँ ये सारे चौदह माले हैं, जिसमें पृथ्वी लगभग समझ लीजिए बीच में आती है। हुँ? तो इस प्रकार से ऊपर के मालों में पुण्य आत्माएं रहती हैं जो हमसे अधिक पुण्य है। हाँ, जिसमें कि हम सुनते हैं स्वर्ग लोक में देवता रहते हैं, स्वर्ग लोक के ऊपर जन तप महर सत्य लोक, हाँ, ग्रेडेशन बढ़ती जाती है पवित्र आत्माओं की, और ऊपर ऊपर जैसे जैसे जाते जाते हैं पवित्र तपस्वी आत्माएं हैं। ऐसा कहते हैं कि जब संसार में प्रलय होती है तब ब्रह्मलोक के निवासी ब्रह्मलोक से भगवान के धाम में चले जाते हैं। They are so pious, they are so spiritual entities. और उसके ऊपर भी फिर हम देखते हैं उसके ऊपर आध्यात्मिक जगत है, आध्यात्मिक जगत में ब्रह्म ज्योति है, ब्रह्म ज्योति के बाद में कई सारे लोग हैं, जहाँ पे शिव जी का भी एक लोक है जहाँ पर वो अपने भक्तों के साथ भगवान की सेवा में लगे हैं। हाँ, फिर उसके ऊपर और भी वैकुंठ लोक हैं। तो ये पुण्यात्माएं आत्माएं जो परम पुण्यात्मा आत्माएं हैं वो आध्यात्मिक जगत में रहती हैं, क्योंकि इस जगत में जितने भी हम लेवल में चले जाएं, चाहे जन तप महर, इन लोकों में भी रहने के बाद हमें मृत्यु प्राप्त होती है जब सारा ब्रह्मांड समाप्त होता है। हाँ, तो यदि हम आध्यात्मिक जगत में जाते हैं तो हम जन्म मृत्यु के परे चले जाते हैं, निरंतर भगवान की सेवा कर सकते हैं, ये वहाँ का एडवांटेज है। तो हमें पहले तो ये पता होना चाहिए कि कौन कौन संसार का आउट मतलब ग्रॉस व्यू क्या है, कहना bird's eye view, top view. Bird's eye view हमें एक विजन देता है कि हमें कहाँ जाना है, उसके लिए करना क्या है। तो ये था बर्ड्स आई व्यू कि ऊपर कितने सारे लोग हैं, चौदह माले का तो यही भवन ये है ब्रह्मांड, ऐसे अनंत ब्रह्मांड है। इन ब्रह्मांड के बियॉन्ड आध्यात्मिक जगत है जहाँ कई सारे वैकुंठ लोक हैं, वहाँ पर रहने वाले कभी संसार जन्म मृत्यु को प्राप्त नहीं होते हैं, भगवान की निरंतर सेवा करते हैं। तो हमारा गोल हाईएस्ट होना चाहिए वास्तव में, हाँ, हमारा गोल गोलोक होना चाहिए जो सारे वैकुंठास में भी सबसे ऊपर का लोक है, वास्तव में वही परम लोक है जहाँ भगवान अपने भक्तों के साथ कई रसों का आदान प्रदान करते हैं। हुँ? तो अब भगवान बता रहे हैं कि वहाँ पे जाया कैसे जाए, अन्य लोगों की सुगम यात्रा कैसे करी जाए, रॉकेट से जाया जाए, हाँ, चंद्रयान चंद्रयान से जाया जाए, कैसे जाया जाए, चंद्रमा तक हम पहुँचेंगे माना, हालांकि शास्त्रों के हिसाब से तो हम चंद्रमा तक नहीं पहुँच सकते हैं क्योंकि it's very far off. Anyway where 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 reached, जहाँ पर भी हम पहुँचे वहाँ पर हमने कोई ऐसी दृश्य नहीं देखा जो हम शास्त्रों में सुनते हैं कि इन लोगों में बहुत सारे ऑपुलेंसेज हैं, बहुत सारे जीव रहते हैं जो हमसे भी अधिक सुंदर हैं। हमने तो सुना है कि दूसरे लोक का आदमी आता है जिसकी आंखें इतनी बड़ी बड़ी होती है, हुँ? सुना है ना हमने, वो अजीब अजीब सी आवाज़ें निकालता है, मेंढक जैसा दिखता है या जो भी है। हाँ, तो ये जो फॉरेन ऑब्जेक्ट्स हैं हमने जनरली पिक्चरों में इसी तरह के देखे, लेकिन शास्त्र बताते हैं कि जो ऊपर के लोग हैं वहाँ के जो लोग हैं वो बहुत सुंदर हैं, हमसे ज़्यादा गुणवान हैं, हमसे ज़्यादा ऐश्वर्यवान हैं। तो उनमें जाने के लिए जो रास्ता हमने अपनाया है वो रास्ता बाई फोर्स है। अनएलिजिबल आदमी इस तरीके से उन लोगों में नहीं पहुंच सकता। हम जानते हैं स्टोरी त्रिशंकु की, कि त्रिशंकु ने भी बिना एलिजिबिलिटी के ये प्रार्थना करी कि मैं कैसे इन अन्य लोगों में पहुंच जाऊं, और उसके लिए उसने बृहस्पति जी को अप्रोच किया। तो त्रिशंकु जो है इक्ष्वाकु डायनेस्टी के थे, हाँ, राजा राम की डायनेस्टी के थे, लेकिन बृहस्पति जी उनके पुरोहित थे, कुल पुरोहित। तो एज ए गुरु उन्होंने एडवाइस किया कि ये ठीक नहीं है, उचित नहीं है, हर आदमी को ऊंचे जगह पे जाने के लिए कुछ कर्म करने पड़ते हैं, उचित कर्मों के द्वारा ही हम ऐसे लोगों में जा सकते हैं। आपका ये आह्वान ठीक नहीं है कि मैं कोई ऐसा यज्ञ कर दूं और तुम रॉकेट बन के वहाँ चले जाओ, जैसे कि हम लोग साइंटिस्ट लोग प्रयास कर रहे हैं। त्रिशंकु जो सेटिस्फाइड नहीं हुए, त्रिशंकु अपने शरीर से बड़े आसक्त थे, अपने रूप और सौंदर्य से, और वो मरना नहीं चाहते थे, शरीर को त्यागना नहीं चाहते थे। हाँ, वो कहते थे मैं इसी शरीर में पहुंच जाऊं, ये शरीर भी ना त्यागना पड़े और मैं भी पहुंच जाऊं।
तो फिर उसके बाद वो बृहस्पति के पुत्रों के पास गए, बोला जी तुम्हारे पिताजी ने मना कर दिया, हाँ ये तो उचित नहीं है। फिर जो भी हुआ, उनको श्राप मिला, उनका शरीर भी चला गया, रूप भी चला गया। फिर वो पहुँचे विश्वामित्र के पास कि मेरे को कोई मदद नहीं कर रहा, क्या तुम मेरी मदद करोगे? मेरे को वशिष्ठ जी ने मना कर दिया। ये बात सुनते ही विश्वामित्र ने कहा अच्छा अब तो मैं ज़रूर करूँगा, आउट ऑफ ईर्ष्या फॉर वशिष्ठ। और उन्होंने बाई फोर्स त्रिशंकु को अपने तपोबल से भेजना शुरू किया ऊपर के लोगों में, रॉकेट की तरह। और वो ऊपर के लोगों में रॉकेट की तरह गए। रॉकेट आपने देखा है, दिवाली में हम लोग रॉकेट जलाते हैं ना, वो जाता है और एक स्टेज में जाने के बाद क्या होता है उसका, फिर वहाँ से नीचे आना शुरू करता है। अब त्रिशंकु इस तरह गया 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 ऊपर, उसके साथ थोड़ा सा डिफरेंस हो गया। वहाँ पर बैठे थे इंद्र। इंद्र ने कहा ऐसे क्या तुमने कोई मजाक समझ रखा है? हाँ मैं भी भगवान का भक्त हूँ, देखता हूँ कोई भगवान के सिस्टम के बियॉन्ड कैसे आ जाता है। वहाँ से उन्होंने एक वहाँ की उसकी पिटाई करी और नीचे, हाँ, और फिर यहाँ से ऊपर, और इस तरह से वो कथा आती है, हम सुनाएंगे कभी आपको। तो त्रिशंकु की तरह हम त्रिशंकु बन के कहते हैं ना, त्रिशंकु क्या लटक जाता है हवा में। जनरली अब हम इस एग्जाम्पल को यूज करें कि तू तो त्रिशंकु जैसा हो गया ना, तो यहाँ करा ना तो वहाँ करा। तो इस तरीके से हम लोग जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट से अपनी लाइफस्टाइल को बेहतर करने का प्रयास कर रहे हैं, इससे बेहतर लाइफस्टाइल दूसरे लोगों में ऑलरेडी है। तो हमने क्या इन्वेंशन कर ली होंगी जो वहाँ पर ऑलरेडी हैं, है ना। तो यदि उनको प्राप्त करना है तो हमें बस समझना है कि कैसे वहाँ का वीज़ा लगता है, वहाँ की वीज़ा रिक्वायरमेंट पूरी करनी होगी। हाँ, और वो वीज़ा रिक्वायरमेंट क्या है, हमारे गुड कर्माज। और ये गुड कर्मा हमें ऊपर के लोगों में ले जा सकते हैं, हमें देवता भी बना सकते हैं। लेकिन देवता बनकर भी हम दोबारा संसार में गिर जाते हैं, क्योंकि संसार में अनर्थ हैं। तो इसलिए इंद्र होकर भी हमारे अंदर लालच आ जाता है, काम आ जाता है, हमारे कर्म ऐसे हो जाते हैं जो हमें दोबारा गिरने पर मजबूर कर देते हैं इस संसार के अंदर। तो इस संसार की इस प्रकृति से, तीनों गुणों से, अनर्थों से बचें कैसे, उसके लिए हमें आध्यात्मिक जगत में जाना पड़ेगा। तो उसके लिए हमारे कर्म केवल पुण्य कर्म नहीं हो सकते, उसके लिए हमें आध्यात्मिक भक्तिमय कर्म करने पड़ेंगे, भगवान के लिए कर्म करना पड़ेगा। तब भगवान बोलेंगे अच्छा तुम मेरे लोक में आ जाओ। हाँ, और उनका लोक इस प्रकार के जन्म मृत्यु से तो परे है ही, प्रकृति के तीन गुणों से परे है, काल से परे है, अनर्थों से परे है। वहाँ जाकर फिर हम चैन से भगवान की सेवा कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, भगवान क्या कह रहे हैं, श्रद्धा समेत द्वेष रहित होकर केवल इसको सुनना पड़ेगा। That's it. इतना आसान तरीका। और कहाँ लाखों सालों का रॉकेट, करोड़ों की इन्वेस्टमेंट, अरब मिलियंस बिलियंस की इन्वेस्टमेंट, हाँ, और फेलियर होने का डर, बीच में ही ब्लास्ट हो गया कितना रिस्क है। और उसके अगेंस्ट में केवल श्रद्धा समेत भगवान कह रहे हैं कि जो श्रद्धा समेत द्वेष रहित होकर इसे सुनता है सारे पापों से मुक्त हो जाता है। हुँ? ये कितना सरल तरीका भगवान ने बताया है भगवत धाम में जाने का। इससे सरल तरीका क्या हो सकता है बताइए? केवल श्रद्धा से सुनना। अब इसमें मुश्किल क्या है, फिर हम कर क्यों नहीं पाते हैं? क्योंकि श्रद्धा और द्वेष, श्रद्धा में कमी है और द्वेष की बढ़ोतरी है। हाँ, हमारे अंदर श्रद्धा नहीं है। हम जब सुनते हैं प्रवचन या भगवान के वचन, तो उन वचनों पर हमारी अटूट श्रद्धा नहीं होती है। हमें लगता है ठीक है, ये भी कर लेना चाहिए, लेकिन यही जीवन नहीं है। जो भगवान बोल रहे हैं उसको एज it is भी कैसे किया जा सकता है। We have to be practical, it is not practical, it is not workable. और इस चक्कर में हम कई सारे नियमों को, कई सारे भगवान की इच्छाओं को पूरा नहीं करते हैं। हम उतना कष्ट नहीं लेते हैं जितना कष्ट हम इस संसार में ऑलरेडी ले रहे हैं। हम ऑलरेडी कष्ट ले रहे हैं, बट उसको भगवान के लिए नहीं ले, लेना, लेना चाहते हैं। इसलिए हमारे अंदर श्रद्धा नहीं है। हाँ, भगवान बोलते हैं सर्वधर्मान परित्यज्य, सारे धर्मों का त्याग कर दीजिए, मेरी शरण में आइए। हम कहते हैं नहीं, क्या what if बाद में अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो क्या होगा। आपने देखा है सर्कस, पहले बहुत चलती थी सर्कस। तो सर्कस में क्या होता है, एक खतरनाक सा खेल, आ, बहुत ऊंचाई पर दो लोग चढ़ जाते हैं, रस्सों पर ऐसे झूलते हैं, और एक आदमी को झूलते झूलते अपने आप को छोड़ देना है हवा में ऊपर से, और दूसरा आदमी आएगा ऐसे झूलता हुआ इस उसको गिरता हुआ पकड़ लेगा। आप सोचिए अगर वो ना पकड़ पाए तो उसका क्या होगा, वो तो गया नीचे। हम्म? तो अब सोचिए ये डर अगर इस पहले वाले व्यक्ति को हो जाए तो छोड़ ही नहीं पाएगा सर्कस में, इधर से उधर उधर सब देखने, अब छोड़ेगा, अब छोड़ेगा, अब छोड़ेगा, वो छोड़ ही नहीं पा रहा है। हाँ, क्योंकि उसको डर है सामने वाला पकड़ेगा नहीं तो क्या होगा, गया मैं तो, वो तो कह देगा सॉरी <laughs> और फिर मेरा क्या होगा उसके बाद। तो यही डर हमें भगवान के साथ भी लगता है, हमें उतनी श्रद्धा नहीं है हमारे अंदर। हमें भी लगता है आप कह रहे हैं सब छोड़ दीजिए, ऐसे कैसे, मुसीबत में यदि कोई नहीं आया तो कौन करेगा, यही तो काम आएंगे, यही तो काम आएगा, ये रिश्तेदार, ये पॉलिटिकल आदमी, ये पैसा, यही सब तो काम आएगा। कितने तो एग्जाम्पल देख चुके हैं हम ना। तो द्रौपदी के काम पे ये ऑपुलेंस आई, प्रहलाद महाराज के तो पिताजी सबसे बड़े गुंडे थे, हाँ, और वहीं पर समस्या हो गई। हाँ, तो हम देखते हैं कि हमारे ये सारी चीज़ें हमें वास्तविकता सुरक्षा नहीं दे सकती। हमने देखा अभी कोरोना के समय में अच्छे अच्छे पैसे वाला बेचारा भी हाँ ऑक्सीजन की कमी से मारा गया, या हॉस्पिटल भी उसको नहीं बचा पाया। तो ये श्रद्धा की कमी है जो हमें ये फुल्ली सरेंडर नहीं करने देती। इस तरह से सर्कस की तरह वो छोड़ने को हमें, या I leave myself on Krishna, अब चाहे मुझे पकड़ लो या मुझे गिरा दो, अगर आप मुझे गिरा भी देंगे तो इसमें भी आप मेरा कुछ हित ही करेंगे, क्योंकि भगवान कहते हैं कि सुहृदम सर्वदेहिनाम भूतानाम, हाँ, कि मैं सब, मैं ही तो शुभचिंतक हूँ, असली शुभचिंतक, मैं ही तुम्हें जीवन दे रहा हूँ, मैं ही तुम्हें सांस दे रहा हूँ, मैं ही तुम्हें हवा पानी सब मैं ही तो दे रहा हूँ। तो, तो अब क्या मैं ही मैं करूँगा, इसमें डाउट क्या है तुम्हें कि मैं करूँगा रक्षा या नहीं करूँगा, जब मैं ऑलरेडी तुम्हें सबको सप्लाई कर रहा हूँ।
तो बस ये श्रद्धा की कमी के कारण क्या होता है, हम सुन तो रहे हैं लेकिन श्रद्धा नहीं है। कई बार हमारे हृदय में द्वेष भी है। जब भगवान बोलते हैं कि मेरी पूजा करो, मुझे नमस्कार करो, जब भगवान बोलते हैं किसी देवी देवता को पूजने वाला मूर्ख है, तो कई लोग कहते हैं यार मूर्ख है, तुम सही हो बस, सब बाकी सारे पागल हैं। हाँ, द्वेष आ जाता है, श्रद्धा नहीं रहती है कि इस वचनों पर, जबकि भगवान कह रहे हैं, हम्म, हमारी श्रद्धा नहीं रहती है। तो इसलिए जो श्रद्धा समेत तो द्वेष रहित, प्रभुपाद कह रहे हैं कि इससे पहले भगवान ने बोला कि ये उसी व्यक्ति को सुनाना चाहिए जिसके अंदर द्वेष नहीं है। फिर आप ओपन क्लासेस क्यों लेते हैं, पंडाल प्रोग्राम करते हैं, हजारों लोगों को बुलाते हैं, उसमें कितने द्वेषी बैठे होते हैं, लेकिन उसमें कई सारे ऐसे लोग भी बैठे होते हैं जो द्वेषी नहीं हैं, ना ही भक्त हैं, लेकिन जब वो भगवान के विषय में सुनते हैं तो तुरंत भगवान के पास आ जाते हैं। या कई लोगों का द्वेष भी समाप्त हो जाता है, जब वो एक शुद्ध भक्त से सुनते हैं तो अपना द्वेष सारा त्याग देते हैं। हाँ, there is a possibility. तो हम चांस तो सभी जीवात्मा को देते हैं, लेकिन यदि चांस देने के बाद हमें दिखता है कि कोई व्यक्ति द्वेष कर रहा है, तब उसके साथ हम फर्दर आगे नहीं करते हैं, नहीं वार्ता करते हैं, नहीं वार्तालाप करते हैं। इसलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हम इसको, क्योंकि यहाँ भगवान कह रहे हैं जो श्रद्धा से सुनता है, हमें इसको सुनाने का प्रयास करना चाहिए। मिलियंस एंड बिलियंस एंड हर जीव को सुनने का प्रयास, किसी तरह हर कोई सुन ले। बहुत सारे लोग भक्ति का प्रयास करते हैं, देखिए, है ना, बहुत सारे लोग कई सारी विधियों का पालन कर रहे हैं, कई लोग अध्ययन भी कर रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि उनके अध्ययन में उनकी अपनी सोच काम कर रही है, लेकिन जब वो सुनते हैं तो एक भक्त की सोच से सुनते हैं, इसलिए परिवर्तन बहुत शीघ्र आता है। ये सुनने का जो प्रोसेस है, श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम, ऐसा हम सुनते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। राजा परीक्षित ने केवल श्रवण कर कर भगवान के धाम को प्राप्त किया। हाँ, केवल श्रवण करके सात दिन, सात दिन में ही अचीव्ड द सक्सेस. हाँ, ये इससे साबित होता है कि श्रवण कितनी सॉलिड विधि है। लेकिन यदि वो श्रद्धा से किया जाए तो, द्वेष रहित होकर किया जाए तो, ये ना हो कि ये बात तो आपने अच्छी बोली, हाँ ये बात, हम्म, कई लोग इसी तरह से प्रवचन सुनते हैं, हाँ आपकी ये बात बहुत अच्छी लगी, लेकिन ये बात थोड़ा जमी नहीं है मेरे को। हम्म, तो इस प्रकार से श्रद्धा समेत द्वेष रहित सुनता है, वह सारे पापों से मुक्त हो जाता है। हमारे भक्ति के मार्ग में सबसे बड़ी समस्या हमारे पाप। जब हमारे पाप की वजह से हमारे अंदर भक्ति का बीज पैदा नहीं हो पाता है, पनप नहीं पाता है। ये पाप समाप्त समाप्त कैसे होंगे? यहाँ पर भगवान बता रहे हैं, यदि हम श्रवण करेंगे तो ये पुराने पाप समाप्त होते चले जाएंगे, और प्रेम पैदा होता चला जाएगा, और फिर हम उन लोकों को प्राप्त करेंगे जहाँ पुण्य आत्माएं निवास करती हैं। तो यहाँ पर प्रभुपाद भी इसी बात पर विशेष <clears throat> उपदेश दे रहे हैं, <clears throat> जोर दे रहे हैं कि कृष्ण पर परमेश्वर रूप से में श्रद्धा हमारी होनी चाहिए। हाँ, कृष्ण पर श्रद्धा कैसी होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। जो not like oh such a beautiful prince, बट कैसे होनी चाहिए? भोक्ताराम यज्ञ तपसाम सर्वलोके महेश्वरम, that he is the Mahaishwar, is not Ishwar, he is Mahaishwar. हाँ, हमारी बुद्धि से समझ नहीं आएगा हमें ये महाईश्वर कैसे हो सकता है, साधारण सा बालक है, हाँ मोर पंख लगाता है, बताइए महाईश्वर तो होना चाहिए कुछ, हाँ जटाधारी। तो इसलिए हमारी बुद्धि से हम उनको समझ नहीं, जन्म कर्म चमे दिव्यम, वो दिव्य है उनके कर्म और जन्म, हम समझ नहीं पाएंगे। शास्त्र की दृष्टि से, गुरु की दृष्टि से हमें समझना पड़ेगा। इसलिए प्रभुपाद बता रहे हैं कि यदि ऐसे लोग भगवान के बारे में किसी प्रमाणिक भक्त से सुनते हैं तो अपने सारे पापों से मुक्त हो जाते हैं। अतएव भगवद गीता के श्रवण मात्र से ऐसे व्यक्ति को भी पुण्य कर्मों का फल प्राप्त हो जाता है जो अपने को शुद्ध भक्त बनाने का प्रयत्न नहीं करता, प्रयत्न नहीं कर रहा है, वो खाली बैठा हुआ है, हाँ वो भी तर जाता है। हमने सुनी थी एक कथा जिसमें एक चोर को बचपन से सिखाया जाता है कि बेटे चोरों की नियम थे, पारिवारिक नियम होते हैं ना, पारिवारिक नियम होते हैं कुछ हर परिवार के। तो एक डाकुओं का परिवार था, डाकुओं के परिवार के कुछ नियम थे, उनमें से एक नियम था कभी किसी साधु के आसपास मत फटको, साधु आते ही कानों में रुई डाल के भाग जाओ, ये नियम थे। अब उस, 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 उस चोर को हमेशा लगता था डाकू को, यार ये नियम समझ नहीं आया क्यों, ऐसा भी क्यों है, लेकिन चलो मान लेता हूँ बताया गया तो। अब एक बार हमने सुना था कि वो भागता भागता, अब चोर पुलिस से भागता भागता साधुओं के सत्संग में बैठ गया कि पुलिस कम से कम यहाँ मुझे पीटेगी नहीं, ढूंढेगी नहीं कि साधुओं के बीच में थोड़ी चोर आएगा, तो वहाँ बैठना पड़ गया। इतनी देर में साधु प्रवचन दे रहा, सुनना पड़ गया क्योंकि पुलिस आई हुई है। अब उसने क्या सुना, उसने थोड़ी देर में सुना, क्या सुना उसने दो मिनट के सत्संग में इतना सुन लिया कि हमने कि देवताओं, देवता जब संसार में आते हैं तो जमीन पे पाँव नहीं रखते, है ना। तो ये सुन लिया उसने, और फिर थोड़ी देर पुलिस निकल गई, वहां से भाग लिया। हाँ, उसने कानों पे हाथ लगाया, सुन लिया जी, कुल देवता की बात नहीं मानी, साधु का सत्संग सुन लिया, पर जो भी होगा देखा जाएगा। वो आगे गया एक गांव में, और गांव में एक देवता नाच रहा था, सारे लोग उसको पूज रहे थे। हम्म होता है ना गांव में आप जाएंगे पहाड़ों में, वहाँ देवता आ जाते हैं कई बार, कई बार देवता नहीं आते हैं, कोई आदमी नाटक कर रहा होता है, तो नाच रहा था, सारे लोग उसको चढ़ावा दिए जा रहे थे, वो बड़ा बनता जा रहा था, कुछ कुछ वो करता जा रहा था गांव में। अब इसने देखा यार देवता तो साधु कह रहे थे जमीन पे पैर नहीं रखते, तो जमीन पे पैर रख के नाच रहा है, मतलब ये देवता नहीं हो सकता। वो गया, उसने उसके जात जाके थोड़ा सा, हाँ कई बार क्या होता है ना, कई मस्खरे लोग क्या होते हैं, उस कहते हैं तू देवता है, ये ले ये कोयला, इसको खा के दिखा। उसने दो चार ऐसे काम किए, उसको विश्वास था देवता है नहीं, वो आदमी भाग लिया वहां से। हाँ, सारे गांव वालों में उसकी वाह वाही हो गया, अरे यार ये तो बहुत कमाल का आदमी है। उसने कहा ये तो बहुत बढ़िया हो गया। हाँ, उसको बड़ी श्रद्धा हो गई, हाँ साधु के ऊपर। वो साधु के पास फिर से गया, साधु महात्मा बड़ा कल्याण हो गया जी, आपकी वजह से मेरे को वहाँ से इतना सम्मान मिल रहा है, सब लोग मान रहे हैं मुझे।
हाँ, अब एक बार सुना था, दोबारा सुनने की श्रद्धा हुई। अब साधु ने उसको फिलॉसफी देनी शुरू करी, हमें चोरी नहीं करनी चाहिए, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। तो जितनी भी उसके समझ में आ रहा था, धीरे धीरे वो समझने का प्रयास कर रहा था। हाँ, कहते ना चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए। अब वो चाहते जाते सुन तो रहा था, लेकिन उसके हृदय से ये बात निकल नहीं पा रही थी कि हाँ अब चोरी की जो आदत है वो कैसे निकले। हम्म, जाते जाते वो एक जगह पर पहुंचा। कहते हैं कि राजा के महल में उसने सोचा यहाँ बढ़िया चोरी होगी, और महल के अंदर गया तो क्या हुआ, सिपाहियों ने रोका, भैया कौन हो, क्या करने जा रहे हो? कहता अब साधु ने क्या बोला था, झूठ नहीं बोलना है। तो उसने बोला चोरी करने जा रहा हूँ। तो वो दोनों हंस दिए। उन्होंने कहा जा जा तू चोरी करने जा, पागल का गया। वो अंदर घुसता चला गया, थोड़ी देर में अंदर से चोरी करके बाहर निकल के भाग गया। हाँ, अब पीछे राजा और उसके सैनिक उसके पीछे पड़े। हम्म, और आगे जाके उसको पकड़ी, धर पकड़ लिया। फिर सारी कहानी उसने बताई, तो राजा उसकी कहानी को सुन के हैरान, सारी कहानी उसने सच सच बता दी। उन्होंने कहा ये आदमी तो, ये एक सिक्का है ना लोहा, इस पर जंग लग गया है, इसको साफ करेंगे तराशेंगे तो बहुत बढ़िया आदमी बनेगा ये, इसके अंदर वो गुण है। तो राजा ने भी उसको छोड़ दिया। राजा ने कहा तुम आओ, तुम्हें मैं ट्रेनिंग देता हूँ, तुम्हें मैं अधिकारी बनाता हूँ। राजा ने उसको अपने प्रजा में, अपने इसमें अधिकारी बना दिया। हम्म? इस प्रकार से वो कहाँ से कहाँ पहुँच गया। देखिए साधु के वचन सुनकर, यही बता रहे हैं प्रभुपाद, हम्म? कि कोई इस प्रकार यदि श्रवण कर लेता, वो भक्त नहीं बनना चाहता है, वो बनना नहीं चाहता, वो बैठ गया गलती से, उतने से भी उसका कल्याण हो सकता है। हाँ, तो इसका इसका महत्व है, यदि हम श्रद्धा रखें, द्वेष नहीं होना चाहिए। यदि द्वेष लेके बैठे हुए हैं, अब देखते हैं बोल तू बोल तेरे को हराते हैं हम, तो काम नहीं चलेगा। हाँ, तो ये हमेशा ध्यान रखें, भगवान बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, हमें ज्ञान दे रहे हैं कि श्रद्धा से द्वेष रहित होकर हम इस गीता को सुनें और अपने जीवन को पवित्र करें। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की जय, भगवद गीता की जय।